गबरू में गबरू नाम का एक व्यक्ती रहता था गबरू अच्छा इंसान था लिकिन गबरू के छोटे कद के कारण कास गंज के लोग गबरू को पिलकुल भी पसंद नहीं किया करते थे वो जब भी गबरू को देखते उसके छोटे कब को लेकर उसे खरी खोटी सुनाने लगते एक दिन गबरू अपनी मस्ती में हाथ में जोला लेकर गाउं के बाजार में गाना गादे चल रहा होता है ओहो हो मैं तो चला सबजी लेने ओहो हो है ताजा ताजा ओहो नरम नरम ओहो सबजी सबजी लेने मैं तो चला ओहो हो तभी काउं के दो युवग जींगा और राधू गब्रु को देखते ही अरे भाई वो देखो अपने बौने गब्रु को कैसे गाना गाते हुए जूमता चला जा रहा है यो लगता है भाई